नाउस्कार बोल के लब आजाद है तेरे मैं अभिसार शेर्बा क्या चीफ जासिस उविंडिया डीवाई चंदरचूर पर जूट बोलके उनके खिलाब भीड खड़ी करके भारती जनता पार्टी को लगता है वो चुनाव जी जाएगी क्या सावरकर जिन्होंने अंग्रेजू से एक नहीं दो नहीं बारह बार माफी मांगी थी उन पर जूटी और भ्रामक फिल्में बनाकर भाजपा को लगता है कि वो सत्ता तक पहुँच जाएगी ना कोई ताकत ना कोई अदावत और चाहिए पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहिए तेरे बोल पर अंकुष नहीं डाल सकते बोल इलाबाज़ाथ है तेरे सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बतलाना चाहता हूँ कि NDTV क्या कारकरम चला रहा है अडानी जी का जैसे ही कबजा हुआ है चैनल का चरितरी ही बदल गया है ये देखिए नौ साल मोदी के किस तरह से चुनाव जिताओ मशीन बन गए प्रधान मंतरी नारेंडर मोदी कहने का भाव यही है मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ करनाटक में दस दन तक प्रधान मंतरी थे साम दाम दंड बेच से जीतने के तमाम रास्ते अख्तियार किये गए आज की तारीक में अडी टीवी को ये कारकरम करना चाहिए या फिर अपने दर्शकों को ये बताना चाहिए कि किस तरह से भारतिय जनता पार्टी के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी अब चुनाव जिताओ नहीं रहे उत्तर प्रदेश और गुजरात को छोड़के क्योंकि हिमाचल में हार दिल्ली के MCD चुनावों में हार करनाटक के चुनावों में हार मगर चैनल इस तरह के कारकरम चला रहा है यानि कि किसी न किसी तरीके से प्रधान मंत्री को एक ऐसी शक्सियत के तोर पर पेश किया जाए जिससे हराया न जा सके नई संसद का उधाटन क्या मकस्द था इसका बताई न जिस तरह से प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के लिए संसद के अंदर उनके समर्थक मोदी- मोदी के नारे लगा रही थे वो सब क्या जतलाता है नई संसद तो सिर्फ बहाना था उसके आयोजन के जरिये प्रधान मंत्री नरेंद्र मोनी को ईश्वर भगवान के तौर पर पेश करना था मगर हत्यार सिर्फ यही नहीं है दोस्तों सावरकर पर एक फिल्म आ रही है उस फिल्म का पूस्टर मैं आपको नहीं दिख लाउंगा जान बूज कर नहीं दिख लाउंगा काइदे से मैं उसकी बात करना भी नहीं चाहता था मगर सावरकर की बात करूँ उससे पहले केरला स्टोरी आ दे कि मिले आपको इस फिल्म में प्रड्यूसर्ज ने दर्शकों के सामने एक जूट पेश किया था कि 32,000 भारतिय महिलाएं ISIS आतंगवादी संगठन में जा चुकी हैं उन्हें बरगलाया गया, हिंदू धर्म से उनका धर्मातरण किया गया तमाम किसम के जूट बोले गए आखिरकार प्रड्यूसर्स को अदालत में जाके माफी मांगनी पड़ी थी और ये जो बरामक संदेश था उसे हटाना पड़ा था मगर तब तक इनका काम हो गया था दोस्तों तब तक इन्होंने समाज में नफरत पहलाने की अपनी कोशिश में ये लोग काम्याब हो गए थे नतीजा केरला स्चोरी सूपर हिट अब आप जानते हैं सावरकर पर एक फिल्म आ रही है सावरकर की बारे में दो खलत बातें बरामक बातें जो हैं वो परोसी जा रही पहली बात फिल्म का पोस्टर ये कहता है कि सावरकर जो थे वो भगत सिंग सुभाष शंद्रबोस शंद्रशिकर आजाद इन सब के लिए प्रेरणा सुरूत थे कुछ तथ्य मैं आपके सामने रखता हूँ जब भगत सिंग को फासी दी जाने वाली थी अगर वो माफी मांग लेते सावरकर की तरह तो शायद वो भगत नहीं चड़ते मगर जब वो भगत पर चड़े थे तो उन्होंने भगत प्हासी के फंदे को चूमा था सरफरोशी की तमनाब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजोय कातिल में है ये भावना थी उनके अंदर जब वो भासी पर चड़े थे और हाँ कहते हैं कि सावरकर जो है वो नेताजी सुभाज शंद्रबोस के लिए प्रेणा थे मैं आपको याद दिला दूँ कि नेताजी सुभाज शंद्रबोस की आई एन ए थी इंडिन नाशनल आर्मी क्या आप जानते हैं सावरकर ने उसका विरूद किया था उन्होंने अपने किताब में लिखा था कि हमें अंग्रेजों की सेनाओं का साथ देना चाहिए याने की सुभाज शंद्रबोस की आएने का विरूद करना चाहिए ये तमाम तत्त हैं ये जूट नहीं है मगर सावरकर को हीरो के तौर पर पेश करके इस तरह की भ्रामक और जूटी बाते कही जा रही है क्यों? क्योंकि चुनाव आने वाला है भाजपा से जुड़े प्रतीकों के बारे में जनता को जूटा संदेश दिया जा रहा है ये ना भूलें कि संसद का उदगाटन सावरकर की जन्म शती पर हुआ था इस तरह से हमारे स्वतंत्रता सेनानियों के मुँँ पर तमाचा मारा गया है दोस्तों इस तरह से जुट बोला जा रहा है यही नहीं दोस्तों पंकजेन जो कि एक फैक्ट चेकर है उन्होंने रंदी फूड़ा जो की ये जो सावरकर पर फिल्म आ रही है उसके राइटर है उनसे एक सवाल पूछा है उनसे पूछा है कि आपने ट्रेलर में ये कहा कि अगर महात्मा गांधी ने अहिंसा का रास्ता न अपनाया होता तो हमें आजादी 35 साल पहले मिल गई होती आजादी कब मिली थी? 1947 में 35 साल पहले यानि की 1912 क्या आप जानते हैं महात्मा गांधी दक्षिन अफरीका से भारत कब आये थे? 1915 तो मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ जब महात्मा गांधी आए ही नहीं थे भारत तो 35 साल पहले आजादी कैसे मिलती? बताईए मैं आपको एक बात स्पष्ट कर दूँ यकीनन इतिहास मैंसे कई मौके आये जब आजादी मिल सकती थी मसलन अ सहयोग आंदोलन मगर फिर आपको याद होगा क्या हुआ था सहयोग आंदोलन की दौरान चौरी चौरा हुआ था जब अंग्रेज समर्थित सिपाहियों को लोगों ने मौत की घाट उतार दिया था वो असहयोग आंदोलन चल रहा था, अंग्रेजी शासन की नीव हिल गई थी, मगर जब महात्मा गांदी ने इंसा देखी, तब उन्होंने कहा कि मुझे ऐसी आजादी नहीं चाहिए, वो अंशन पर बैठ गए थे, आंदोलन वही रुक गया था, इस बात को लेकर कई लोग म आधारित हो, ये तमाम शब्द, RSS, हिंदू महासभा और सावरकर नहीं समझ सकते, और सबसे बड़ी बात, जो रंदी पुड़ा ये कह रहा है कि नेता इशबाश चंदर गोस के लिए सावरकर प्रेणा थे, बड़ा प्रश्न ये, कि अगर अंग्रेजों के खिलाफ, भार एकमात्रिसैनिक संघर्ष आयने था, तो फिर उस आयने का विरोध क्यों कर रहे थे सावरकर, और फिर फिल्म में ये क्यों कहा गया, कि अगर अहिंसात्मक आंदूलन ना होता गांदी का, तो हमें 35 साल पहले आजादी मिल जाती, विरोधा भास देख रहे हैं आप, मकसद क गरिमा से कोई ले ना देना है, और फिल्में भी भाजपा की चाटुकारिता का जरिया बन गए हैं, चाहे वो कश्मीर फाइल्स हो, चाहे केरला स्चोरी हो, या फिर ये जो फिल्म आ रही है सावरकर, मकसद क्या है, किसी भी कीमत पर, जो लोग आप पे सवाल करें, उन्हे बदनाम करो, उनकी विश्वसनियता खत्म करो, और जूट का प्रचार चलाओ, जो अभी अभी मैं प्रमारित कर चुका हूँ, सावरकर पर जूट, और चीव जस्टिस अव इंडिया, डी वाई चंदरचूर पर जूट, दोस्तों, ट्विटर के अंदर, बाकाइदा जिस इस तरह से उनने बदनाम किया जा रहा है, उसे कंपाइल किया गया है, जो लोग उनने बदनाम कर रहे हैं, मैं उनने दो रुपली ट्रोल्स को नहीं दिखाने वाला हूँ, उनकी पहचान नहीं दिखाने वाला हूँ, मैं सिर्फ उनके ट्वीक्स दिखाऊंगा दोस्तों, याद कीजेगा महराष्ट पर जब टिपणी की थी चीफ जस्स ओफ इंडिया डीवाई चंदरचूड ने फैसला नहीं आया था तब उन्हें बदनाम किया गया था उनके बारे में अशलील बाते कही गई थी और नजाने क्या क्या कहा था तब कई सांसदों ने राश्पती द्रौपदी मुर्मू से अपील की थी कि उन्हें सुरक्षा दी जाए एक भीड घड़ी की जा रही है चीफ जस्स ओफ इंडिया डीवाई चंदरचूड के खिलाफ और मैं आपको बताता हूँ प्रचार तंत्र में ये जो कलेक्शन ओफ ट्वीट्स हैं इसमें उनके बारे में क्या क्या कहा गया है उनके बारे में कहा गया है कि चीफ जस्स डीवाई चंदरचूड है तो ISI की क्या जरूरत है यानि कि उनकी तुलना पाकिस्तानी जासूसी एजनसी जो एक आतंकवादी संगठन है ISI की जा रही है तंबर दो जोज सुरोस के साथ उन्हें ढूंडा जा रहा है उनके बारे में अशलील प्रोपगैंडा चलाया जाता है उन्हें एक लड़की की तरह, Artificial Intelligence की तरह उनकी उनकी जो शकल है वो लड़की की तरह बना दी जाती है उनके बारे में कहा जाता है वो International Toolkit का हिस्सा है यह देखिए दोस्तों, यह तस्वीर वाइल की जाती है कि Chief Justice of India D.Y. चंदरचूड बगैर चुने हुए आया वो कोई चुनाव नहीं जीते, राहूल गांधी पचास जादा चुनाव हार चुके है नरेंद रुमोदी कोई चुनाव नहीं हारे, यह प्रोपगैंडा चलाया जाता है कि भाई D.Y. चंदरचूड को अपनी बाते कहने का क्या अधिकार है क्योंकि वो चुनकर नहीं आये यानि कि इन अद्ध कचरा, दो रुपली ट्रूल्स, इनके जो प्रचार तंतर के लिए एक चुना हुआ राजनेता और चीफ जस्टिस अव इंडिया एक जज़ जिन में कोई फर्ख नहीं है यह चाहते हैं दोनों वोट्स के जरिये ही आए इस तरह से बदनाम किया जा रहा है दोस्तों, मकसद समझे क्योंकि सुप्रीम कोट में चीफ जस्टिस अव इंडिया डीवाय चंदरचूर के कुछ फैसले सब नहीं, कुछ फैसले आम इंसान के लिए उम्मीद की किरण बने है मसलन बिल्किस बानों के लिए जो बाते उन्होंने कही और इसे कई फैसले हैं जिसकी मैं चर्चा कर चुका हूँ कहने का आर्थ साफ है कि जो भी इस सरकार को सहज करे बेशक हो अपना काम कर रहा हो, उसे बदनाम करो, टार्गिट करो और अपना जूटा प्रचार समानांतर तोर पर चलाओ और साथ ही प्रधान मंत्री नरेंद्र मोनी का महिमा मंडन हो खेला बिलकुल साफ है दोस्तों और वो दिखाई दे रहा है और इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ कि विपक्ष का रास्ता इन शुनावों में बहुत मुश्किल होने वाला है इन तमाम चीज़ों का सामना करना पड़ेगा क्योंकि जो मीडिया है वो पूरी तरह से भाजपा की जेब में है वो सिर्फ और सिर्फ विपक्ष को बदनाम करना जानता है और कुछ नहीं मगर हाँ, राजनीती की इस खेल को मैं अपने दिगाह से देखूंगा इस मंच पर आपके सामने तमाम बारी क्या रखूंगा क्योंकि बतौर पत्रकार, बतौर नादरे की मेरा फर्ज है उससे पीछे नहीं हटने वाला हूँ नवस्कार